तो भैया आप सभी को राहुल चौधरी और Daily dozze box टीम की तरफ से ढेर सारी राम राम। दोस्तों, Jawahar Navodaya Vidyalaya class 11th result को लेकर बहुत सारे कमेंट आ रहे थे और इसीलिए हम आपके लिए लेके आ गए हैं एक ऐसी बड़ी खुशखबरी जिसे सुनकर आप बहुत ही खुश हो जाओगे। दोस्तों, विद्यार्थियों, मेरे प्यारे मित्रों और मेरे इस परिवार के यानी कि Daily dozze box परिवार के जो क्लास 11th के साथी हैं वो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। परेशानी की वजह है, परेशानी की वजह है वो हम समझते हैं भाई, वो हम समझते हैं कि आप किस वजह से परेशान हो। आप इस वजह से परेशान हो, आपके यहाँ क्लास 11th के एडमिशन चल रहे होंगे, कहीं ऐसा ना हो कि वहाँ भी एडमिशन ना हो और यहाँ भी एडमिशन ना हो। इसका मतलब ये है कि हो सकता है कि आपका सिलेक्शन Jawahar Navodaya Vidyalaya में ना हो और आपको इसके इंतज़ार में क्या पता फिर उधर भी ना मिले, तो इसीलिए आप लोग परेशान हो। लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Daily dozze box है आपके लिए, जो आपके लिए हमेशा Jawahar Navodaya Vidyalaya से जुड़ी एकदम ऑथेंटिक अपडेट लेके हाजिर होता रहता है। तो दोस्तों, क्लास 11th का रिजल्ट कब आएगा, इस सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं। तो बात यह है कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे चैनल, अगर आप Navodaya के नाम से सर्च करोगे तो इतने सारे चैनल मिल जाएंगे जिनको कुछ नहीं पता, उनको ये नहीं पता कि कहाँ से इंफॉर्मेशन लानी चाहिए, क्या इंफॉर्मेशन आपको देनी चाहिए, कुछ नहीं पता। कल मैंने एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैंने आपको ये बताया है कि एक मुकदमा जीता है Jawahar Navodaya Vidyalaya के खिलाफ, Jawahar Navodaya Vidyalaya समिति के खिलाफ दिल्ली में। क्या वैसा वीडियो किसी ने बनाया? क्या उसके सपोर्ट में किसी ने वीडियो बनाया? क्या वो इंफॉर्मेशन किसी के पास थी? जबकि इतनी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है कि वहां पर सेम डिस्ट्रिक्ट रूल जो है अब खतरे में है। सेम डिस्ट्रिक्ट रूल अब खतरे में है भाई, अब नहीं रहेगा सेम डिस्ट्रिक्ट रूल अगर Navodaya Vidyalaya समिति अपना कोई स्टैंड वहां पर साबित नहीं कर पाई तो। अब सेम डिस्ट्रिक्ट रूल खतरे में है। आप जिस जिले से पढ़ रहे हो उसी जिले में पढ़ते रहो, अपने गृह जनपद में अप्लाई कर सकते हो। ये चीज़ कंफर्म कर देगा हाई कोर्ट का वो निर्णय जो दिल्ली में आया है, एक गार्जियन जीता है, ठीक है। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा है तो आई बटन में जाके देखिएगा, उसको लिंक है उसका वीडियो, और उस वीडियो का लिंक इस डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर भी मिल जाएगा आपको। तो ऐसी चीज़ें लोग नहीं बताएंगे, ऐसी चीज़ें लोग बिल्कुल नहीं बताएंगे। जो चीज़ ज़रूरी है वो बिल्कुल भी नहीं बताएंगे, ऐसे आप समझ लीजिए। Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट जो है वो आपका 8 जून को डिक्लेयर हो जाएगा।
आठ जून को Jawahar Navodaya Vidyalaya का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। सबूत आपके सामने स्क्रीन पर है। मेरी बातचीत हुई थी, वहां पर मैंने एक राइट टू इंफॉर्मेशन लगाया था, यानी कि आरटीआई लगाया था। तो आरटीआई के जवाब में हमको वो प्राप्त हो चुकी है वो जानकारी कि वहां पर जो रिजल्ट है वो रिजल्ट आपका डिक्लेयर होगा 8 जून को। 8 जून 2024 को क्लास 11th का रिजल्ट आ जाएगा और जुलाई को आप अपने स्कूल में होंगे। ये टेंटेटिव डेट है। इसका मतलब समझते हैं, टेंटेटिव वर्ड का मतलब समझते हैं आप क्या होता है कि टेंटेटिव वर्ड का मतलब ये है कि Navodaya Vidyalaya समिति से हम ये अपेक्षा रखते हैं कि 8 तारीख तक Jawahar Navodaya Vidyalaya का क्लास 11 का रिजल्ट आ जाएगा 8 जून तक। एक दो दिन बाद भी आ सकता है, एक दो दिन पहले भी आ सकता है। तो खुशखबरी है आप सभी के लिए, जो इंतज़ार है आपका वो ख़त्म होने वाला है, इंतज़ार की घड़ियां समाप्त होने वाली हैं। तो हमारा इंतज़ार भाई कब ख़त्म होगा? हंड्रेड के करवा दो यार दोस्तों, हंड्रेड के करवा दो। कब तक ऐसे ग्रीन स्क्रीन पर वीडियो शूट करता रहूंगा? हंड्रेड के करवा दो, ठीक है। बहुत सारे लोगों को सपोर्ट किया होगा, बहुत सारे चैनल्स को सपोर्ट किया होगा। एक सब्सक्राइब करने में क्या जाता है? जो लोग नौटंकी दिखाते हैं, जो लोग नाचते कूदते हैं, जो लोग हिलते डुलते हैं, उनके सब्सक्राइबर यार पाँच पाँच दिन में हंड्रेड के हो जाते हैं। लेकिन एक सही जानकारी, एक नॉलेजफुल जानकारी देने वाले चैनल को ऐसे ही स्ट्रगल करना पड़ता है। ये मुझे हंड्रेड परसेंट बिलीव हो गया है, हंड्रेड परसेंट बिलीव हो गया है कि एक इस तरीके से अगर कोई काम करेगा ना तो बहुत स्लो ग्रोथ होती है उसकी, ठीक है। लेकिन मुझे इसमें संतुष्टि है क्योंकि ये स्लो ज़रूर है लेकिन मजबूत है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद।